आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सुबह के लिए कि जो परमेश्वर पिता ने हमारे जीवनों में जोड़ी और रात भर संभाल कर एक नया सवेरा, एक नया दिन परमेश्वर ने हम सब के जीवन में जोड़ा। इस बात के लिए उस परमेश्वर पिता का हम धन्यवाद करें। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के वचन को सुनें और उसके बाद हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। और जितने भी लोग हमें फ़ोन कॉल्स, मैसेजेस और यूट्यूब, फेसबुक और व्हाट्सएप में मैसेजेस करते हैं और जितने भी लोग प्रार्थना सुन रहे हैं उन सब के लिए हम निरंतर प्रार्थना करते हैं। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के वचन को सुनें।
आज मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूं, halat badal jate h yeshu tere aane se। जब यीशु मसीह नाइन नामक एक नगर में पहुंचे तो वहां पर कुछ हालात बिगड़े हुए थे। वहां उस शहर में, उस गांव में एक जवान लड़के की मृत्यु हो गई और उसकी मां का वो एक लौता बेटा था। वो लेडी विधवा थी और उसका एक ही बेटा था और वो भी मर गया। उस शहर के, उस गांव के हालात बिल्कुल बिगड़े हुए हैं। सब लोग रो रहे हैं, मातम मना रहे हैं। और जब यीशु मसीह उस नाइन नामक शहर में आए और यीशु मसीह ने देखा कि वहां पर सभी लोग रो रहे हैं, उसकी मां रो रही है, और यीशु मसीह को उस मां पर तरस आया और यीशु मसीह ने कहा कि मत रो। और यीशु मसीह ने उस अर्थी को छुआ, उस मुर्दे को छुआ और वो मुर्दा जिंदा हो गया, उठ गया, बैठ गया और खाने लगा। और यीशु मसीह ने उसको उसकी मां को सौंप दिया। वहां के जो हालात थे, जो मातम मना रहे थे, अब वो खुशियां मना रहे हैं। जहां पर मृत्यु का माहौल था, जहां पर मृत्यु के हालात थे, वहां पर अब जीवन का माहौल हो गया है। जो दुखी थे वो खुश हो गए हैं, जो मातम मना रहे थे वो आनंद मनाने लगे। क्योंकि जब प्रभु यीशु मसीह कहीं पर प्रवेश करते हैं तो वहां के हालात को वो बदल देते हैं। चाहे वहां के हालात कितने भी खराब क्यों ना हो, परंतु जब यीशु मसीह आते हैं तो वो सबके हालात को बदल देते हैं। उस विधवा लेडीज के हालात को यीशु मसीह ने बदल दिए, उस परिवार के हालात को यीशु मसीह ने बदल दिए, उस गांव के हालात को यीशु मसीह ने बदल दिए। जो मातम मना रहे थे वो अब आनंद मना रहे हैं, जो दुख मना रहे थे वो खुशी मना रहे हैं। जहां मृत्यु थी वहां अब जीवन है। जो लोग चुपचाप थे वो लोग अब नाच गा रहे हैं। जिस घर में यीशु का नाम लिया जाता है उस घर के हालात बदल जाते हैं। जो व्यक्ति यीशु का नाम लेता है उस व्यक्ति के हालात बदल जाते हैं। जो जीवन यीशु को ग्रहण कर लेता है वो जीवन बदल जाता है। मेरे प्रियो, आज आपके जीवन में कैसी भी परिस्थिति चल रही है, कैसी भी परेशानी से जूझ रहे हैं, यदि यीशु आपके जीवन में आ जाए तो आपके हालात बदल जाएंगे। इसलिए यीशु को अपने जीवन में ग्रहण करें, यीशु को अपने जीवन में अपने जीवन का प्रभु बनाएं, तो वो आपके जीवन को बदल देंगे, आपके घर के माहौल को बदल देंगे, आपके घर के हालात को बदल देंगे। जिस घर में अशांति है, यदि प्रभु यीशु मसीह उस घर में आ जाएं तो उस घर में शांति ही शांति है। जिस घर में लड़ाई झगड़े हैं, यदि यीशु मसीह उस घर में आ जाए तो उस घर में मेल मिलाप और प्रेम ही प्रेम है। जिस घर में कोई आशीष नहीं है, यदि यीशु मसीह उस घर में आ जाए तो आशीषों की बरसात है। अपने हृदय में यीशु मसीह को जगह दें, अपने घर में यीशु मसीह को बुलाएं कि यीशु मसीह आप हमारे घर में आएं और हमारे हालात को बदल दें।
आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए। प्रभु जी हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता। सच में पिता परमेश्वर एक नई सुबह, एक नई सुबह के लिए मेरे यीशु मसीह हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता। बीती रात संभाल कर हमारे प्राणों को जीवितों की पृथ्वी पर जीवित रखने के लिए प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। आपके नाम की बड़ाई और आपके नाम की प्रशंसा हो प्रभु जी। सच में परमेश्वर आप हमारे हालातों को बदलने वाले परमेश्वर हैं, आप हमारे जीवन में अद्भुत कार्य करने वाले परमेश्वर हैं प्रभु जी। आप हमारे राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु हैं पिता। आप हमसे प्रेम करने वाले परमेश्वर हैं प्रभु। आपकी बड़ाई और आपकी प्रशंसा हो पिता। प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं हर एक जन के लिए प्रभु परमेश्वर। जिस प्रकार प्रभु हम विशेषकर धन्यवादी हैं आज के वचन के लिए जो आपने हमारे हृदयों में बोया परमेश्वर पिता। जिस प्रकार प्रभु जी आपने प्रभु गांव में जाकर प्रभु उनके हालातों को बदल दिया परमेश्वर, उसी प्रकार प्रभु जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं पिता परमेश्वर, यदि प्रभु उनके जीवन में कोई भी विपत्ति है, कोई भी संकट, कोई भी परेशानी है, कोई भी निराशा, असफलताएं हैं प्रभु जी, चिंताएं हैं प्रभु, कर्जे हैं परमेश्वर पिता, और प्रभु जी न जाने कौन सी मुसीबत उनके जीवन में है प्रभु पिता परमेश्वर, आप हर एक के जीवन में आ जाइए प्रभु जी, आप उनके हालातों को बदल दीजिए परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं मेरे प्रभु जी। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, यदि कोई अपनी बीमारियों में है प्रभु जी, यदि कोई कर्जे में है परमेश्वर पिता, यदि कोई अपनी शादी की टेंशन में, बच्चों की टेंशन में, अपने फ्यूचर की चिंता, अपने घर बनाने की चिंता, या फिर अपने कारोबार की बढ़ने की चिंता प्रभु जी, और रिलेशनशिप में गड़बड़ियों की प्रभु और लड़ाई झगड़ों की चिंता है प्रभु, आप उन सब के जीवन में आ जाइए प्रभु जी। और पिता परमेश्वर उनकी परिस्थितियों को, उनके हालातों को आप बदल दीजिए। आप उन हालातों से, कठिन परिस्थितियों से निकाल कर उनके हालातों को आनंद में, खुशी में परमेश्वर बदल दीजिए। धन्यवाद करते हैं प्रभु, आपने हर एक की सुधि ली प्रभु। आज के दिन में हर एक को आप दुर्घटनाओं से बचाएं प्रभु, सबकी रक्षा हिफाजत करें। हम धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारी प्रार्थना का उत्तर हाँ और आमीन में दिया। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।